बात करें यहाँ से अगर आप बिनौला खल की, तो बिनौला खल का जनवरी वायदा देख रहे हैं 3325 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। हम देख रहे हैं कि बिनौला खल का जनवरी वायदा 3330 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। लगभग एक फीसदी की करेक्शन बिनौला खल में देखने को मिल रही है। हम देख रहे हैं कि बिनौला खल की जो कीमतें हैं 3400 का लेवल दिखाने के बाद 3300 के लेवल्स पर ही ट्रेड करती नजर आ रही है। 3400 का लेवल हमने बीते कारोबारी सप्ताह बिनौला खल में लगते हुए देखा था, लेकिन वहाँ पे सस्टेनेबिलिटी नहीं देखने को मिली है। वहाँ पे बिनौला खल का वायदा बाजार 3400 पर टिक नहीं पाया है, 3400 के ऊपर ट्रेड करता नजर नहीं आ पाए, इसलिए देख रहे हैं कि 3300 के रेंज में ट्रेड करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि बिनौला खल में जो जानकार हैं लगातार पॉजिटिव ही है कि बिनौला खल की कीमतों में लगातार तेजी ही देखने को मिलती रहेगी। बिनौला खल में इस बार काफ़ी शानदार रिटर्न मिलता हुआ नजर आ सकता है साल 2022 के अंदर, ऐसा एक्सपर्ट्स का मानना है। एक्सपर्ट्स के अकॉर्डिंग आपको बता दूँ कि बिनौला खल की जो इंडस्ट्रियल डिमांड है वो थोड़ी ज़्यादा देखने को मिल सकती है इस बार, क्योंकि पशु क्योंकि डेयरी और पोल्ट्री इंडस्ट्री से बिनौला खल की जो इंडस्ट्रियल डिमांड है वो देखने को मिल सकती है। इस बार जो पशु हरे जो घास खिलाई जाती है पशुओं को, चाहे सूखी घास हो चाहे हरी घास हो, उनकी कीमतों में बढ़त देखने को मिली है, जिसकी वजह से पशु की जो लागत है उसमें थोड़ी बढ़ोतरी हुई है। इसलिए जो इन्वेस्ट था पशुओं के ऊपर वो थोड़ा कम किया गया। दूसरा लॉकडाउन भी लगा था तो पशुओं के ऊपर इन्वेस्टमेंट थोड़ी कम की गई। उस टाइम पे जो कीमतें थी वो ज़्यादा बढ़ गई थी। और अगर जब इन्वेस्ट कम किया गया है, पशुओं के खान पान में उसमें कमी रखी गई है, तो उसका असर दूध उत्पादन पर पड़ा है और दूध की कमी थोड़ी देखने को मिली है। इस बार हम देखा है कि जो साउथ में कुछ राज्य जैसे तेलंगाना हो गया, कर्नाटका हो गया, वहाँ पर दूध की जो कीमतें हैं उन उनमें बढ़त देखने को मिली है। सरकारों ने, राज्य सरकारों ने दूध की कीमतें बढ़ा दी हैं, जिससे कि आमजन को भी थोड़ा ये देखने को मिल रहा है कि इस सीज़न में दूध की कीमतें आमतौर पर नहीं बढ़ती हैं, लेकिन इस बार बढ़ी हैं। तो वो भी थोड़े चकित थे, वो भी थोड़े सरप्राइज थे कि इस बार दूध की कीमतें बढ़ क्यों गई, क्योंकि पशुओं को इस बार खान पान सही से नहीं दिया गया है, क्योंकि हरी घास सूखी घास की जो कीमतें थी उनमें बढ़ोतरी देखने को मिली, लागत ज़्यादा देखने को मिली, लॉकडाउन लगा था, इसकी वजह से पशुओं पर इन्वेस्टमेंट कम की गई है, पशुओं पर लागत कम लगाई गई है, जिसका असर दूध उत्पादन पर पड़ा। अगर दूध उत्पादन कम है तो दूध की कीमतों में बढ़ोतरी देखी गई है। और पशुओं में दूध बढ़ाने के लिए बिनौला खल यानी कि कपासिया खली ही एकमात्र ऐसा उत्पाद है जो दूध में फैट की मात्रा को और उसके उत्पादन को बढ़ा सकता है। बाकी खलों की बात करेंगे जैसे सोया खली, sarson खली या बाकी खल जैसे जो भी होते हैं, उनमें प्रोटीन तो होता है जो पशुओं के लिए फ़ायदेमंद होता है, लेकिन दूध की में फैट की मात्रा और दूध के उत्पादन की मात्रा बढ़ाने का काम जो करता है वो बिनौला खल ही करता है। तो इसलिए बिनौला खल की जो इंडस्ट्रियल डिमांड है वो आगे देखने को मिल सकती है। और पाउडर मिल्क की भी जो कीमतें हैं उनमें भी बढ़ोतरी देखने को मिली है, जिसकी वजह से आगे चल के बिनौला खल की कीमतों में और उछाल देखने को मिल सकता है। आपको बता दें कि cotton की कीमतों में भी तेज़ी देखने को मिली है। आपको बता दूं कि इस बार कपास बीज की जो किल्लत है वो देखने को मिली है और अगर कपास बीज की जो कमी है वो रहेगी तो ऑब्वियस सी बात है कि उससे जो उत्पादन होता है बिनौला खल उसमें भी कमी देखी गई है। लगभग 10 से 15 फीसद की कमी बिनौला खल में इस बार देखने को मिली है। 10 से 15 फीसदी की कमी बिनौला खल के उत्पादन में इस बार देखने को मिली है। तो उत्पादन कम है, डिमांड ज़्यादा है और आगे डिमांड भी और देखने को मिल सकती है, जिसका असर साफ-साफ बिनौला खल की कीमतों पर पड़ता दिखाई दे सकता है। तो बिनौला खल में आगे कीमतें क्या रहेंगी और क्या स्ट्रेटजी बनाकर चलना सही रहेगा, जान लेते हैं अपने एक्सपर्ट से। इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं एसएमसी के रिसर्च एसोसिएट रविंद्र शर्मा जी। रविंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Market Times TV पर।
धन्यवाद जी।
रविंद्र जी, देख रहे हैं कि आज बिनौला खल में लगभग एक फीसदी की गिरावट देखने को मिल रही है। हालांकि जो लेवल्स हैं वो 3300 के ऊपर ही देखने को मिल रहे हैं। हमने लास्ट वीक देखा था कि 3400 के लेवल्स तो टच किए थे, लेकिन वहाँ पे सस्टेनेबिलिटी नहीं देखने को मिली है। आपको क्या लगता है, क्या इस वीक में 3400 के लेवल्स फिर से टेस्ट होते हुए नजर आ सकते हैं?
जी, शॉर्ट टर्म प्रॉफिट बुकिंग है। मैंने उस समय भी आपको बोला था कि इसमें एक हायर लेवल से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी और वही विटनेस होती हुई दिख रही है इस समय, और आने वाले हफ्तों में चांसेस है कि वापस से रिकवरी देखने को मिलेगी। सपोर्ट रहेगा इसके लिए बत्तीस साठ का, वहीं आपको हायर साइड में चौंतीस सौ का इमीडिएट रेजिस्टेंस है, और अगर उससे ऊपर होल्ड करता है तो रैली जो है ये छत्तीस सौ तक एक्सटेंड हो जाएगी।
जी, तो यानी कि बिनौला खल की कीमतों में अभी और अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। ये अभी शॉर्ट टर्म प्रॉफिट बुकिंग यानी छोटी अवधि के लिए मुनाफा वसूली थोड़ी हावी होती हुई नजर आई है, लेकिन फिर से खरीदारी बिनौला खल में और बढ़ती नजर जरूर आएगी, जो कीमतों को ऊपर में रविंद्र जी के मुताबिक 3600 तक लेकर जा सकती है। सर्दियों में जब लगे वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।